व्हिडिओ मिळवण्याकरिता सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनला प्रेस करा.
नमस्ते बच्चों, कक्षा तीसरी hindi balbharati में आप सभी नन्हे मुन्ने बच्चों का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे जोकर यह पाठ। इस पाठ की क्या विशेषता है यह अभी हम देखेंगे। इस पाठ में सर्कस में काम करने वाले जोकर के विभिन्न हाव भाव से संबंधित वाक्य दिए गए हैं। इस वाक्यों में स्वाभाविक ढंग से पिरोए गए मुहावरे तथा कहावतें, इन सबसे विद्यार्थियों को परिचित कराया गया है। यहाँ पर हमें मुहावरे और कहावतें पढ़ना है। जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। ये गाना तो बच्चों आपने सुना होगा, बहुत ही मशहूर ऐसा गाना है। जोकर की ज़िंदगी भी उसी तरह की है। जोकर की हरकतें देखकर लोग दंग रह जाते हैं। जोकर बड़ी-बड़ी बातें करके हवा में उड़ता है। जोकर ने जोरदार ठहाका लगाया है। हमेशा जोकर जोरदार ठहाका लगाता है, जोर जोर से हंसता है, दांत दिखाता है। बच्चों को खुश देखकर जोकर अपने होंठ फैलाकर रहता है। उचित प्रतिसाद न मिलने पर जोकर मन महसूस कर रहता है, यानी वो बहुत दुखी हो जाता है। मन के भाव छिपाकर जोकर को दांत दिखाने ही पड़ते हैं, चाहे वो कितना भी नाराज़ हो, लेकिन वह अपनी नाराज़गी अपने चेहरे पर नहीं दिखाता है। सर्कस में कलाकारों की करतब देखकर जोकर हक्का बक्का रह जाता है। तालियों ने जोकर का मन मोह लेता है। जब तालियां बजती है तो जोकर बहुत बहुत खुश हो जाता है, मगर कुछ बच्चों की शरारतों पर जोकर उन्हें आंख भी दिखाता है। जोकर खेल समाप्त हो जाने पर अपनी आंखें मटकाता है। जोकर जहाँ भी जाता है वहाँ के रंग में रंग जाता है। इसीलिए तो कहते हैं, गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास। गाना तो आता नहीं और जोकर कहता है गला खराब है। यह तो ऐसा ही होता है जैसे नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। इस तरह से जोकर अपने जीवन का सारा दुख भुलाकर सभी को हंसाता है।
अभी हम बढ़ते हैं हमारे स्वाध्याय की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग करो। हमारा पहला मुहावरा है दंग रह जाना, यानी आश्चर्यचकित रह जाना। इसका वाक्य बनता है, जोकर की हरकतें देखकर लोग दंग रह गए। दूसरा है हवा में उड़ना, यानी घमंड होना। इससे वाक्य बनता है, जोकर बड़ी बड़ी बातें करके हवा में उड़ता है। तीसरा मुहावरा है ठहाका लगाना, यानी जोर से हंसना। वाक्य बनता है, जोकर ने जोरदार ठहाका लगाया। उसके बाद चौथा मुहावरा है मन महसूस कर रहना, यानी मन मारना। वाक्य, उचित प्रतिसाद न मिलने पर जोकर मन महसूस कर रह गया। पांचवा मुहावरा है दांत दिखाना, यानी हंसना। वाक्य, मन के भाव छिपाकर जोकर को दांत दिखाने ही पड़ते हैं। छठा मुहावरा है हक्का बक्का रह जाना, यानी आश्चर्यचकित रह जाना। वाक्य, सर्कस में कलाकारों के करतब देखकर जोकर हक्का बक्का रह गया। सातवां हमारा मुहावरा है मन मोह लेना, यानी आकर्षित करना। वाक्य, तालियों ने जोकर का मन मोह लिया। हमारा आठवां मुहावरा है आंखें मटकाना, यानी आंखें घुमाना। वाक्य, खेल समाप्त हो जाने पर जोकर आंखें मटका रहा था। आंखें दिखाना यानी धमकाना। वाक्य, कुछ बच्चों की शरारतों पर जोकर उन्हें आंखें दिखा रहा था। दसवां है हमारा मुहावरा ओठ फैलाना यानी मुस्कुराना। वाक्य बनता है, बच्चों को खुश देखकर जोकर ओठ फैलाकर रह गया। अभी हम पढ़ते बढ़ते हैं हमारे दूसरे प्रश्न की ओर। हमारा दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित कहावतों के अर्थ लिखकर उन कार्यों में प्रयोग करो। पहला है, हमारी पहली कहावत है, गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास। इसका अर्थ होता है अवसरवादी। इसका वाक्य बनता है, जोकर जहाँ भी जाता है वहाँ के रंग में रंग जाता है, अर्थात गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास। दूसरा, दूसरी कहावत है, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। इसका अर्थ होता है अपने दोष दूसरों पर थोपना। वाक्य बनता है, गा, गाना तो आता नहीं और जोकर कहता है गला खराब है, यह तो ऐसा ही हुआ, नाच न जाने आंगन टेढ़ा।
हमारा तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों के अर्थ वाले उचित मुहावरों को कोष्टक में से चुनकर वाक्यों के सामने लिखो। यहाँ पर कुछ अर्थ बताए हैं, यहाँ पर मुहावरे दिए हैं, इनको आपको यहाँ पर लिखना है, कोष्टक में वाक्य को चुनकर लिखना है उसके सामने। पहला है बहुत चकित होना यानी दंग रह जाना। दूसरा है जोर जोर से हंसना यानी ठहाका लगाना। तीसरा है बेशर्मी से हंसना यानी दांत दिखाना। चौथा है गुस्सा करना यानी आंखें दिखाना। पांचवा है लंबी चौड़ी बातें करना यानी हवा में उड़ना। धन्यवाद।